Hello good morning dear friends, उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। बहुत बहुत स्वागत है पुनः आपका DPS Learning Point पर। आज की इस क्लास में हम जो आगे के क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर 12 तक सॉल्व करा दिया था और अब हम 12 से आगे के क्वेश्चनों को इसमें सॉल्व करते हैं। time and work के फुल कॉन्सेप्ट के साथ, फुल एनर्जी के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 आपका क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है कि ए एक काम को 30 दिनों में करता है। ए जो है एक काम को 30 दिन में कर रहा है और जो बी है उसी काम को 15 दिन में करता है। बी जो है उस काम को 15 दिन में कर रहा है। तो वो ये कह रहे हैं कि दोनों एक साथ काम कितने दिनों में समाप्त कर देंगे। देखो, इस टाइप के क्वेश्चनों को सॉल्व करते वक्त हमें उनका लासा निकालना आना चाहिए। क्या आपको लासा निकालना आता है? देखिए, लासा निकालना बहुत ईजी है, यानी कि 30 और 15 इन दोनों में से हम ऐसे नंबर का, इन नंबरों का हम ऐसा एक नंबर छोटा से छोटा लेते हैं कि इन दोनों का पूरा पूरा भाग उसमें चला जाए। तो हम पहले क्या करेंगे, काट देंगे इन्हें, 5 से काट देंगे, 5 का 30, 5 तिया 15, फिर 3 से काट देंगे, 3 दूनी 6, 3 एकम 3, फिर 2 से 2 एकम 2, तो 2 तिया 6, 6 पंजे 30। तो इसका जो लासा है, एलसीएम है, वो कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा। तो इन दोनों का एलसीएम आ जाएगा 30। तो अगर हम इसका इसमें भाग देंगे तो 30 एकम 30, यानी कि जो ए है वो 1 यूनिट काम कर रहा है। ए जो है वो कितना यूनिट काम कर रहा है, 1 यूनिट काम कर रहा है। और बी 15 दूनी 30, यानी कि बी जो है वो 2 यूनिट काम कर रहा है। अब आपको यूनिट समझ में नहीं आ रही होगी। मैं ऐसा कहूं कि अगर मान लो कि 30 लड्डू हैं, ठीक है, एक मिनट में ये तो खाता है एक लड्डू और ये खा जाता है 2 लड्डुओं को, तो इस प्रकार से वो एक बार में 3 लड्डुओं को खा रहे हैं, तो एक बार में 3 यूनिट काम हो रहा है ना। तो 1 और 2 यहाँ पर हमारा निकला 3, तो 3 का इसमें हम भाग दे देंगे, 3 एकम 3 और 3 ढाई 30, यानी 3 ढाई 30 कर देंगे, तो वो 10 दिनों में उस काम को पूरा समाप्त कर लेंगे। बात समझ में आई? तो फटाफट नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि राम एक काम को 8 दिनों में करता है। जो राम है वो एक काम को 8 दिनों में करता है और फिर वो कह रहे हैं कि जबकि मोहन इसे 12 दिनों में कर सकता है। जो मोहन है वो इसे 12 दिनों में कर सकता है। तो वो ये कह रहे हैं कि दोनों एक साथ काम कितने दिनों में समाप्त कर देंगे। दोनों अगर इसको मिलकर काम करेंगे तो कितने दिनों में समाप्त कर देंगे। तो देखो 12 का और 8 का एलसीएम आ जाएगा कितना, 24। ठीक है, 8 का भाग इसमें करेंगे तो 8 तिया 24, 12 का इसमें करेंगे तो 12 दूनी 24, यानी कि आर जो है मोहन है, ये राम 3 यूनिट काम कर रहा है, मोहन यहाँ पर 2 यूनिट काम कर रहा है। 3 और 2 5 हुआ, 5 का हम इसमें भाग दे देंगे, 5 चौका 20 और इधर आया 4/5 दिन, यानी कि 4 सही 4/5 दिन में वो काम को पूरा कर लेंगे। क्लियर हुआ पॉइंट। अगला क्वेश्चन है आपका 15वां कि मोहन और सोहन मिलकर किसी काम को 9 दिनों में कर सकते हैं। देखो यहां पर है आपका क्वेश्चन अलग, थोड़ा सा अलग है ये कि मोहन और सोहन, ये मोहन है इधर और इधर ये सोहन, ये दोनों मिलकर किसी काम को 9 दिनों में कर सकते हैं, ठीक है, ये 9 दिनों में करते हैं। फिर वो कह रहा है कि सोहन अकेले उस काम को 15 दिन में करता है, और जबकि जो सोहन है ये अकेले 15 दिन में कर सकता है। तो फिर वो ये कह रहे हैं कि तो मोहन अकेले कितने दिन में कर सकता है। देखो समझिएगा क्वेश्चन को, मोहन सोहन अगर किसी काम को करते हैं तो 9 दिन लगते हैं और सोहन अकेला काम करता है तो 15 दिन लगता है। तो वो ये कहना है कि तो ये बताइए कि अगर अकेला मोहन पे काम कराया जाए तो वो काम कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले 9 और 15 का हम लेंगे एलसीएम, ठीक है। तो यहाँ पर 9 और 15 का एलसीएम कितना आ जाएगा, देखो 9 का और 15 का, इस प्रकार से हम एलसीएम काट लेंगे, 3 तिया 9 3 5 15। अब ये देखो अलग अलग कटेंगे, 5 तिया 15, 15 तिया 45, तो यहाँ पर हमारा एलसीएम आएगा 45। तो टोटल काम हमें पता चल गया कि 45 यूनिट काम है। हमने कहा था पहली वाली वीडियो में कि हमें दो चीज़ें पता हो जानी चाहिए कि काम को हम यूनिट के फॉर्म में लेके आ जाएं, यानी कि काम कितने यूनिट है, ठीक है। और दूसरा मैंने बताया था कि आपको एलसीएम आना चाहिए, तो एलसीएम आपको मैंने निकाल के दिखा दिया। तो 9 का इसमें भाग देंगे तो 9 पंजे 45 हो जाएगा, और 15 का इसमें भाग देंगे तो 15 तिया 45 हो जाएगा। तो अब यहाँ पर हमें एक बात पता चली कि जो सोहन है वो 3 यूनिट काम कर रहा है, ठीक है। जैसे टोटल जो काम है वो कितना है 45। मैं कह रहा हूं कि गेहूं की जो क्यारी है वो 45 क्यारी कट रही है। अब जो सोहन है वो सिर्फ 3 क्यारी काट पा रहा है एक घंटे में, और जब ये दोनों जब मिलकर काम करते हैं तो 5 क्यारी कट जाती हैं। इसका मतलब ये है कि सोहन ने 3 काटी, इसका मतलब मोहन अकेले कितना काट रहा है, 2 यूनिट, क्योंकि टोटल तो 5 है ना, जब दोनों मिलकर काम कर रहे हैं तो 5 हो रहा है और सोहन अकेला 3 कर रहा है, तो यहां पर जो मोहन है वो 2 यूनिट काम कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, टोटल काम कितना है 45, तो हम क्या करेंगे, ये काम जो है मोहन करेगा कितने में, 45/2, यानी कि 22.5 दिन। समझ में आई बात, 22.5 दिन में ये इसको कर देगा सॉल्व। तो फटाफट आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि ए एक काम को 12 दिनों में समाप्त करता है, बी की कार्य क्षमता ए से 50% अधिक है, दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में कर देंगे। देखो ए जो है, ए किसी काम को 12 दिन में कर सकता है, ठीक है, 12 दिनों में ए किसी काम को 12 दिन में करता है, लेकिन वो ये कह रहा है कि बी की जो कार्य क्षमता है ए से 50% अधिक है। बात समझ में आई? देखो ऐसे समझो, ये ए रहा और ये रहा बी, तो ए अगर मान लो कि 100% काम करता है तो ये करता है 150%, क्योंकि 1.5% ज्यादा है ना, तो 150% ज्यादा करेगा। तो मैंने कहा कि भाई अगर मैं इस परसेंटेज वैल्यू को परसेंटेज वैल्यू से हटा दें और यहां पर अगर 0 से 0 को हटाएं तो यहाँ पर हमारा 10 ये रह गया और ये 15, यानी कि ये जो काम करेगा 10 करेगा और ये कितना करेगा, 15 करेगा। अगर मैं कह दूं कि यहाँ पर अगर ये एक काम करता है तो ये 1.5 काम करता है, क्योंकि वो 50% अधिक है। अगर ये 1 यूनिट काम करेगा तो वो 1.5 यूनिट काम करेगा। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो टोटल वर्क है वो यहाँ पर इनकी क्षमता पता चल गई है ना। तो टोटल क्षमता जो है वो हमें पता चल गई कि काम कितना है सबसे पहले। तो हम यहाँ पर पहले ये देख लें कि ए की जो क्षमता है वो है 1 यूनिट और बी की क्षमता है वो है 1.5 यूनिट। तो यहाँ पर हम 12 का गुणाकार, देखो ए जो है वो 12 दिनों में कर सकता था काम को, तो यहाँ पर टोटल काम कितना होगा, 12 एकम 12। समझ में आई बात? जैसे मैं तुमसे ये कहूँ कि हमारे लिए क्या करना है कि 10 कोई भी सामान है 10 गड्डी, मुझे 10 गड्डी लेके आनी है, तो मैं कहूँ मैं एक घंटे में 10 गड्डी लेके आ सकता हूँ, तो टोटल काम कितना हुआ, 10 गड्डी का हुआ। तो यहाँ पर भी ये जो है इसकी क्षमता एक बार में कितनी है, एक गड्डी लाने की। तो यहाँ पर है 12 का गुणा 1 में करेंगे तो 12 एकम 12, यानी कि टोटल 12 गड्डी निकल के आई कि नहीं निकल के आई। अगर मैं यहाँ पर कहता कि इसकी क्षमता 2 गड्डी लाने की है, तो यहाँ पर इसका मैं गुणा करता तो 12 दूनी 24, तो 24 गड्डी हो जाती। तो यहाँ पर हम 15 का अगर इसमें भाग देते हैं, है ना, हमें इसका ये पता चल गया कि इसका क्षमता कितनी है। तो अगर हम इस 12 में 1.5 का भाग दे देंगे तो देखो यहाँ पॉइंट से पॉइंट हटा देंगे, यहाँ 0 बढ़ जाएगा। अब इसे हम 3 से काट देंगे, 5 15 और 3 चौक 12, यानी कि ये आ जाएगा 40/5, ठीक है। तो 5 अट्ठे 40, यानी कि 8 दिन, यानी कि टोटल जो बी है उसको कितने दिनों में समाप्त कर देगा, 8 दिन में उसको समाप्त कर देगा। सवाल में कुछ भी नहीं था, सिर्फ आपको समझने का फेर था। आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि मान लो ए जो है बी से ए 100% करता है और बी जो है वो कितना करता है, 150%। तो यहाँ पर क्या कर देंगे, यहाँ पर हम 50 से काट दो, 50 से 50 दूनी 100, 50 तिया 15, यानी कि ये जो है ए काम करता है 2 यूनिट और बी करता है 3 यूनिट। तो जब ए काम जो करता है और बी, ए की क्षमता आ गई हमारी कितनी 2 और बी की क्षमता आ गई 3 यूनिट, और टोटल काम कितना था यहाँ पर 12 दूनी 24, क्योंकि यहाँ पर हमारा काम ये 12 दिन में समाप्त कर सकता था, तो 2 यूनिट आई तो 12 दूनी 24 काम निकल के आ गया। अगर हम 3 से इसे काम करवाएंगे तो 3 का भाग दे देंगे, 3 8 24, यानी कि 8 दिन आ जाएगा। आप दो तरीके से इस सवाल को कर सकते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट आपका वही है। समझ में आई बात? तो नोट डाउन कर लो। अगला क्वेश्चन आपका बिल्कुल सेम इसी तरीके से है कि ए काम को 4 दिन में कर सकता है। ए जो है एक काम को कितने दिन में कर सकता है, 4 दिन में कर सकता है, ठीक है, 4 दिन में। तो फिर वो ये कह रहे हैं कि बी की कार्य क्षमता ए से 50% है। ठीक है, वही कंडीशन फिर आ गई यहाँ पर ए और बी। ए करता है अगर 100% तो ये करता है 150%, क्योंकि 50% ज्यादा है। उसके बाद में कह रहा है दोनों मिलकर अगर उस काम को करें तो कितने दिनों में समाप्त कर देंगे। तो देखो सबसे पहले हमें ये पता चल जाए कि क्षमता कितनी है, तो हम 50 से काट दो, 50 दूनी 100 और 50 तिया 15, यानी कि ए की क्षमता है 2 यूनिट, तो 2 यूनिट काम है इसे काम करने की। तो यहाँ पर अगर हम गुणा करेंगे 4 दूनी 8, तो टोटल काम हमारा कितना निकल के आया, 8 यूनिट।
अब यहां पर है ये बी, और बी की क्षमता कितनी है, 3 यूनिट काम करने की है। अगर हम 3 से इसमें, और अब इसमें देखो 3 से बी से काम नहीं करवा रहा है यहाँ पे, अब ये काम करवा रहा है कि ए और बी दोनों मिलकर कितने दिनों में समाप्त कर देंगे उस काम को। तो देखो ये कर रहा है 2 यूनिट काम, ये कर रहा है 3 यूनिट काम, यानी एक बार में 5 यूनिट काम हो रहा है। तो हम 2 और 3 को जोड़ देंगे तो यानी कि 5 का भाग दे देंगे, 5 एकम 5, ऊपर बचा 3 और नीचे बचा 5, यानी कि 1 सही 3/5 दिन में ये काम पूरा समाप्त हो जाएगा। बात समझ में आई? क्वेश्चन नंबर है आपका 18। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े ना, कॉपी पेन लेके अच्छे से बैठ जाओ भाई, नोट डाउन करते रहिएगा, मैं आपको पूरा इसमें सिलेबस कराने वाला हूं इसका, आप टेंशन ना लो। आपको जिस प्रकार की भी टेंशन है आप हमसे बोलिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपकी हर समस्या का समाधान हम करेंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है कि ABC किसी काम को, ए है और बी है और सी है, ये किसी काम को 12, 16, 24 दिनों में कर सकते हैं, 12 दिनों में, 16 दिन में और 24 दिन में कर सकते हैं। तो बताएं कि ये तीनों मिलकर इस काम को कितने दिनों में कर लेंगे। हमने आपको बता दिया कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसका आपको एलसीएम फाइंड करना है कि टोटल काम कितना है। तो 12 का, 16 का, 24 का एलसीएम जो आएगा वो आएगा 48, ठीक है। तो देखो 12 दून 12 चौका 48, यानी कि ए जो है वो 4 यूनिट काम करेगा, बी 16 तिया 48, ये 3 यूनिट काम करेगा, और 24 दूनी 48 और ये 2 यूनिट काम करेगा। आपको यहाँ पर चीजें समझ में आ रही होंगी कि हर एक जो है अपनी अलग अलग यूनिट में काम कर रहा है, यानी कि टोटल काम कितना है 48, ठीक है। तीनों मिलकर कर रहे हैं तो जितनी भी इनकी क्षमताएं हैं उनको हम जोड़ देंगे और उसमें दे देंगे भाग, हमें ये पता चल जाएगा कि कितने दिनों में कर रहे हैं ये। तो 4 और 3 7, 7 और 2 9, अब हम 9 से इसमें दे देंगे भाग, तो इस प्रकार से 9 पंजे 45 और यहाँ पर हमारा कितना बचा 3, और ऊपर बचा 3 और बटे 9, या फिर 5 सही 1/3 एकम 3 और 3 तिया 9, 5 सही 1/3 दिनों में इनका ये काम पूरा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका 19 है, कह रहा है कि रमेश, महेश, सुरेश, एक रमेश है और महेश है और सुरेश है, 3 लोग हैं। ये किसी काम को 10, 15, 20 दिन में करते हैं, ये 10 दिन में करते हैं, ये 20 दिन में करते हैं और ये सॉरी ये 15 दिन में करते हैं, ठीक है, ये 15 दिन में और ये 20 दिन में करते हैं। कह रहे तीनों मिलकर उसके को कितने दिन में काम को खत्म कर देंगे। तो देखो सबसे पहले हम इनका फाइंड करेंगे एलसीएम। तो एलसीएम फाइंड कर लिया हमने इसमें, तो कितना आएगा एलसीएम भाई बताइए आप, यानी कि 60 एलसीएम आ जाएगा, तो 10 सिंह 60, 15 चौको 60 और 20 तिया 60, यानी कि 60 हमारा एलसीएम आ गया।
तीनों मिलकर काम करेंगे तो तीनों की जो क्षमताएं हैं उनको जोड़ के हम इसमें भाग दे देंगे टोटल काम में। तो 6 4 10, 10 और 3 13, 13 का जब हम भाग देंगे तो 13 चौकू 52, 13 पंजे 65 ज़्यादा हो जाएगा, तो 13 चौकू 52 और ऊपर कितना बचेगा आपका 18, ठीक है, और नीचे बटे 13, सॉरी 13 चौकू 52, यहाँ पर 8 बचेगा, ठीक है। 4 सही 8/13 दिनों में इस काम को ये खत्म कर देंगे। बात समझ में आई? तो नोट डाउन कर लो इसको, मजा आ रहा है ना। तो क्वेश्चन नंबर है आपका 20। 20 का क्वेश्चन कह रहा है कि ए और बी एक काम को 6 दिनों में कर लेते हैं, ठीक है। ए और बी, देखो ए और बी किसी काम को 6 दिन में कर लेते हैं और कह रहे हैं बी और सी कर पाते हैं उसको 9 दिनों में। बी और सी इसको 9 दिनों में कर पाते हैं और कहते हैं ए और सी उस काम को 12 दिनों में, ए और सी उस काम को 12 दिनों में कर पाते हैं। हमने जो जोड़ के लिख दिए हैं। तो कह रहे हैं कि बताएं तीनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम यहां पर यह देखेंगे कि काम टोटल कितना है, ठीक है। तो 6 9 12, क्या एलसीएम कितना आएगा? तो आप कहेंगे सर एलसीएम तो तीनों का आएगा 36, समझ में आया। 6 का भाग चला जाएगा, कहेंगे 6 6 36, 9 का भाग जाएगा 9 चौक 36 और 12 का भाग जाएगा 12 तिया 36। यानी कि टोटल जो काम है वो अपना a plus B 6 unit काम कर रहे हैं, b plus C 4 unit काम कर रहे हैं, a plus C जो है वो 3 यूनिट काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर ये देखें कि भाई तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं, तो हम इस वैल्यू को, इस वैल्यू को और इस वैल्यू को सबको जोड़ दें। तो देखो यहाँ पर अगर हम जोड़ेंगे तो a यहाँ पर है और a यहाँ पर है, सब तीनों को अगर हम जोड़ रहे हैं तो तीनों में अगर a जोड़ेंगे तो a और a दो बार है तो हम लिख देंगे 2a। B भी इसी प्रकार से b और b दो बार है तो 2b, c भी यहाँ पर कितनी बार है, दो बार है, 1 2, तो प्लस का 2c। और टोटल जो मिलकर सब तीनों काम कितना कर रहे हैं, 6 4 10, 10 और 3 13, यानी कि टोटल मिलकर ये 13 यूनिट काम कर रहे हैं। और यहाँ पर हमारा 2 जो है a plus B plus C 2 है वो कॉमन आ रहा है, कॉमन लेंगे तो सबसे बाहर निकल आएगा क्योंकि 2 का मल्टीप्लाई करेंगे तो सब में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इस प्रकार से 2 को मैंने कॉमन ले लिया, बराबर है हमारा कितना 13/2, सॉरी 2 नहीं है, बटे में नहीं है अभी, तो a plus B plus C बराबर 13/2, यानी कि तीनों मिलकर काम कर रहे हैं 13/2। बात समझ में आई? और अगर हम इसमें तीनों का निकालेंगे काम, टोटल काम कितना कर रहे हैं, तो हम क्या करते थे, पहले हम उनकी ये निकालते थे कि टोटल काम ये कितना हो रहा है और जितना निकलता था उसका हम दे देते भाग। तो हमारा a plus B plus C तीनों का काम निकला है कितना 13/2। अब 13/2 का हम दे देंगे इसमें भाग, तो 13/2 का अगर भाग दे देंगे इसमें तो इस प्रकार से 2 ऊपर चला जाएगा तो 36 गुणा 2 और बट्टे आपका आ जाएगा 13, यानी 36 दूनी 72, 72 बट्टे 13, यानी कि इतने दिनों में ये काम कर लेंगे 72/13। बात समझ में आई? अगर नहीं समझ में आई तो दोबारा वीडियो को पॉज करिएगा या फिर पीछे करके आप उसे दोबारा देख सकते हैं, 100% आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तब तक से नोट डाउन कर लीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर 21 है आपका कि रमेश महेश एक काम को, रमेश और महेश यानी कि एक रमेश है और एक महेश हैं, उस काम के लिए दोनों मिलकर कितने दिनों में, 15 दिनों में करते हैं। और महेश और सुरेश, महेश हैं और आपके सुरेश हैं, ये दोनों मिलकर किसी काम को 20 दिनों में करते हैं, ठीक है। और फिर हैं तीसरे कौन, सुरेश और रमेश, सुरेश हैं और रमेश हैं, ये तीनों मिलकर किसी काम को 9 दिनों में नहीं 25 दिनों में करते हैं। तो कह रहे हैं तीनों मिलकर एक साथ काम करें तो काम कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। तीनों मिलकर काम कर रहे हैं तो इन सब का हमें क्या करना होगा, एलसीएम लेना होगा, 15 का, 20 का और 25 का। जो एलसीएम है वो कितना आएगा, तो यहाँ पर आएगा इसका एलसीएम आपका 300। 15 का भाग देंगे, 15 दूनी 30, 20 बार जाएगा। 20 का इसमें भाग देंगे तो 20 का 15 बार जाएगा, ठीक है, क्योंकि 15 दूनी 30 होता है। और 25 का भाग देंगे तो 25 एकम 25 और 25 दूनी 50, 12 बार जाएगा, ठीक है। तो अब हमें ये पूछा गया है कि अगर ये सभी मिलकर, तीनों मिलकर इकट्ठा काम करें तो कितने दिनों में काम समाप्त हो जाएगा। तो देखो हमने क्या किया था उसमें कि जितना भी हमारा ये इनकी इफिशियंसी आई थी इसका योग करके इसमें हमने आधा कर दिया था, क्योंकि दो दो लोग काम कर रहे थे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनको जोड़ लेंगे, ठीक है। 20 और 15 आपका 35 हो गया, 35 और आपका 12 आपका हो गया 47। तो हम इसमें क्या करेंगे, सीधा 47 का डिवाइड कर देंगे, ठीक है, 47 का डिवाइड कर देंगे, सॉरी इसमें 47 का डिवाइड, ठीक है, 47। लेकिन ये है कितने, दो दो लोग हैं, इसलिए इसमें हम 2 का भाग कर देंगे। आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा तो मैं ऐसे करके लिख दे रहा हूँ कि 300 डिवाइड बाई 47 बाई 2, 2 का गुणा ऊपर हो जाएगा तो आपका हो जाएगा ये 600 और बट्टे 47, और यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। बात समझ में आई, यानी कि 600 बट्टे 47 का इसका करेक्ट आंसर होगा। इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। की तरफ अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर अगला कह रहा है 23 क्वेश्चन क्या कह रहा है, 23 नहीं है आपका क्वेश्चन नंबर 22 है, एक क्वेश्चन हम बढ़ती लिख रहे हैं 22। कह रहा है कि ए और बी किसी काम को, ए और बी मिलकर किसी काम को 8 दिन में करते हैं और बी और सी किसी काम को मिलकर 10 दिन में करते हैं और वहीं पर सी और ए मिलकर उस काम को 9 दिन में करते हैं। तो कह रहे हैं कि उसी काम को प्रत्येक अकेले कितने दिनों में समाप्त करेगा। अगर हम सिंगल सिंगल व्यक्ति पे काम करवाएं, अभी तो यहाँ पर ये दो दो मिलकर काम कर रहे हैं, ठीक है, अगर हम सिंगल सिंगल व्यक्ति के लिए काम कराएंगे तो कितने दिन में हो पाएगा। तो आपको क्या करना होगा, इसका एलसीएम फाइंड करना होगा। सबसे पहले ये देख लो काम कौन कितना कर रहा है और पहले ये देख लो कि काम टोटल है कितना। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि काम कितना है, तो 9, 10 और 8 का एलसीएम आपका कितना आ जाएगा बताओ मुझे। तो आप कहेंगे सर 9 8 72 होता है और 72 में 10 का भाग नहीं रहेगा, 0 हम चिपका देंगे, 720 हुआ काम आपका, ठीक है, 720 काम हुआ। तो हम यहाँ पर ये देख लेंगे सबका काम कितना हो जाए, तो 8 ने 72, ये कितना कर रहा है 90 यूनिट काम कर रहा है, ये 10 का करेंगे तो ये 72 यूनिट काम कर रहे हैं, इसका हम करेंगे तो 9 8 72, यानी कि इसका इनका हो रहा है 80 यूनिट काम। अब यहाँ पर हम ये देखें कि टोटल काम तीनों मिलकर कितना यूनिट काम कर रहे हैं एक बार क्षमता, तो हम क्या करना होता है, हम इन तीनों को जोड़ देते हैं। तो भाई इनको सबको हम जोड़ देंगे तो 0 2 और 2, यानी कि टोटल काम निकल के आएगा 2 8 और 7, 7 दूनी 14, 1 15, 15, 15 और 9, देखो 15 और 10 आपका होता है 25, एक कम कर दोगे तो आपका बनेगा 24, ठीक है। तो यहाँ पर निकल के आएगा आपका 24, यानी कि टोटल काम हो रहा है 242 यूनिट। लेकिन मैंने क्या कहा था, ये जितना भी टोटल काम निकल के आता है ये दो दो यूनिट काम, दो दो लोग काम कर रहे होते हैं, इसका हम आधा कर देते हैं। अगर हम इसका आधा कर देंगे तो यहाँ पर काम टोटल निकल के आया 2 एकम 2, 2 दूनी 4, 2 एकम 2, यानी कि ये तीनों मिलकर 121 यूनिट काम कर रहे हैं। 121 यूनिट काम कर रहे हैं ये तीनों मिलकर, यानी ए और प्लस बी और प्लस सी बराबर 121 यूनिट काम कर रहे हैं। अब उन्होंने कहा कि भाई हर एक का एक यूनिट निकाल के दिखाओ कि एक एक व्यक्ति पे काम करवाया जाए तो कितने दिन लगेंगे। तो भाई देखो यहाँ पर बी और सी का है 72 यूनिट काम, तो अगर हम A plus B plus C का अगर हम काम लगाएं यहाँ पर 72, तो 72 बराबर 121 हो जाएगा। ए बराबर आपका हो जाएगा 121 माइनस 72, तो 11 में से 2 गया 9 बचा, यहाँ पर गया 11, 11 में से 7 गया, 11 में से 7 गया तो कितना बचा 4, ठीक है, 49। तो इस प्रकार से यहाँ पर ए द्वारा जो काम है वो कितने दिनों में, 720 और बट्टे 49 दिनों में हो पाएगा ये, ठीक है, 720 बट्टे 49 दिनों में हो पाएगा। अगर हम बी के द्वारा काम करवाएं तो बी द्वारा काम हम तब कर पाएंगे, 121 में से हम यहाँ पर बी की वैल्यू को हटाएंगे, यानी कि बी की वैल्यू को, यानी ए और प्लस बी और प्लस सी अगर 121 दिनों में काम कर रहे हैं, कितने दिन में, 121 दिन में, तो हमें बी और सी की, यानी सी और ए की वैल्यू कितनी है, सी और ए की वैल्यू है 80 यूनिट काम। तो हम इसमें से क्या करेंगे, पहले बी का यूनिट काम करने के लिए 121 में से 80 को घटा देंगे, 0 का 0 रहेगा आपका यहाँ पे, सॉरी 1 रहेगा, और यहाँ पर 12 में से 8 गया तो आपका 4 आ जाएगा, दिख रहा है ना यहाँ पे 4 आ जाएगा। तो यहाँ पर बी द्वारा काम जो है वो 720 बट्टे 41 हो जाएगा, ठीक है। अब आपको निकालना है सी द्वारा काम कितना होगा, तो देखो ए और प्लस बी प्लस सी ये जो हैं कितना काम कर रहे हैं, 121 यूनिट काम कर रहे हैं, लेकिन हमें निकालना है कि सी कितने यूनिट काम कर रहा है। तो भैया यहाँ पर सी की वैल्यू यानी ए और बी की वैल्यू घटा दो, ए और बी कितना यूनिट काम कर रहे हैं, 90 यूनिट काम कर रहे हैं, तो सी बराबर आपका 121 माइनस 90 हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना बचेगा आपका 31 यूनिट काम, ठीक है, 31 यूनिट काम बचेगा। तो सी द्वारा यहाँ पर जो काम होगा, सी द्वारा काम वो आपका हो जाएगा 720 बट्टे 31 दिन, ठीक है, इसके भी इतने दिन, तो इतने इतने दिनों में वो काम को पूरा कर लेंगे। फटाफट इसको नोट डाउन कर लीजिएगा साहब अगर आपको समझ में आ गया है तो। क्वेश्चन नंबर 23 आपका कुछ यूं बयां कर रहा है, अपने लफ्जों को, दर्द भरे लफ्जों को बयां कर रहा है। वो कह रहा है कि भाई कि ए और बी एक काम को 72 दिन में करते हैं। ए और बी एक काम को कितने दिनों में कर रहे हैं, आप कहेंगे सर 72 दिनों में, ठीक है। तो बी और सी 120 दिन में, अगर हम बी और सी की बात करें तो ये 120 दिन में कर रहे हैं, 120 दिनों में। और फिर अगला है आपका कितना, ए और सी 90 दिनों में, ए और सी जो है वो 90 दिनों में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर प्रत्येक ए अकेले उस काम को कितने दिनों में कर सकता है? अकेले ए को पूछा गया कि ए अकेला कितने दिनों में करेगा। दो दो आदमी, ए प्लस बी 72 दिन में, बी प्लस सी इतने दिनों में, ए प्लस सी 90 दिनों में कर रहे हैं। अकेले एक व्यक्ति को अगर काम करवाया जाए तो कितने दिन लग जाएंगे? तो बहुत सिंपल मैं ट्रिक आपको बता चुका हूँ। ट्रिक कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट है, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट समझना है। कॉन्सेप्ट आपका ये कह रहा है कि सबसे पहले सर आप इनका एलसीएम फाइंड कर लीजिएगा। तो इनका एलसीएम जो है, एलसीएम कितना आएगा, 72 120 का 9 का। देखो 72 जो है 12 के पार्ट में आता है, 9 के पार्ट में भी आता है, तो हम क्यों ना यहाँ पर 72 लिख दें। और फिर क्या है, 0 है तो 0 यहाँ पर चिपका दें। तो 72 दहाई 720, 10 यूनिट काम होगा। 120 का 12 6 72 यानी कि 6 यूनिट काम होगा। 9 का इसमें भाग देंगे तो 9 8 72, ठीक है। तो यहाँ पर देखो a plus B हमने क्या यहाँ पर फाइंड किया कि a plus B यहाँ पर कर रहे हैं 10 यूनिट काम, b plus सी कर रहे हैं यहाँ पर 6 यूनिट काम, a plus सी कर रहे हैं यहाँ पर 8 यूनिट काम, ठीक है। तो हम पहले ये पता करें कि तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं। तो पहले हमने क्या कहा था, इन सबको जोड़ दो और इनके जोड़ने के बाद जो भी आए उसका आधा कर दो, तीनों का काम निकल आता है। तो यहाँ पर a plus B plus C का जो काम है, देखो 8 और 6 14 और 10 आपका आ गया 24, और 24 का आधा कर दोगे तो 24/2 यानी कि 12 यूनिट काम आएगा, ठीक है। यानी कि ये 12 यूनिट काम कर रहे हैं तीनों मिलकर। लेकिन हमें यहां पर यह पूछा गया है कि भाई ये बता दो कि ए कितने दिनों में काम खत्म कर देगा। तो पहले हम ये देखें कि बी प्लस सी दोनों कितने का काम कर रहे हैं। बी और सी कर रहे हैं 6 यूनिट काम। बात समझने वाली है, बी तीनों मिलकर, ए बी सी तीनों मिलकर काम कर रहे हैं तो हो रहा है 12 यूनिट काम। बी प्लस सी कर रहे हैं मिलकर 6 यूनिट काम। ए अकेले कितना यूनिट काम कर रहा था? आप कहेंगे सर 6 यूनिट काम कर रहा था। तो ए द्वारा जो काम है, ए द्वारा काम, ठीक है, ए द्वारा जो काम होगा वो 12/6 यानी कि 6 दूनी 12, यानी कि जो ए है वो कितने दिनों में काम कर देगा? ए जो है, अब देखो यहां पर ए द्वारा जो काम है, सॉरी क्या मैंने लिख दिया है, 12 में क्यों भाग देते हैं, 6 यूनिट काम कर रहा है वो एक दिन में, तो टोटल काम तो आपका 720 दिन है ना, ठीक है। 700 भाग दे दो उसमें 6 कम 6 और 6 दूनी 12 और 0 बचा 0, यानी कि 120 दिन में वो काम को कर देगा। कौन? ए। ए अकेला 120 दिन में काम कर देगा। बात समझ में आई? बात समझ में आई तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। ओके, इसको पहले मिटा दें। क्वेश्चन नंबर 24 आपका कुछ यूं कह रहा है कि ए और बी किसी काम को 8 दिन में, ए और प्लस बी किसी काम को 8 दिन में कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बी प्लस सी है ना, बी और सी ए और बी जो है वो 12 दिन में कर रहे हैं, सॉरी, ठीक है, 12 दिन में। और बी और सी यहाँ पर जो है वो 8 दिन में कर रहे हैं, और सी और ए मिलकर उस काम को 6 दिनों में समाप्त कर रहे हैं। तो वो ये कह रहे हैं बी और सी नहीं, ए प्लस बी, यानी कि इसमें तीनों मिले हुए हैं, A plus B plus C, तीनों मिलकर काम को 6 दिनों में समाप्त कर रहे हैं। तो वे अलग अलग इस काम को पूरा करने में कितना टाइम लेंगे, तीनों अलग अलग काम करवा रहे हैं। देखो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें ये पता करना होगा कि टोटल काम कितना है। तो काम करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इनका इसका इसका एलसीएम लेना होगा साहब। तो एलसीएम कितना आएगा, तो आप कहेंगे 12 है 8 है, तो हम क्यों ना 24 का लासा ले लें। तो 12 दूनी 24, 8 तिया 24 और 6 चौक 24। यानी कि अगर ये तीनों मिलकर काम कर रहे हैं, यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं ये हैं 4 यूनिट काम कर रहे हैं, बी और सी 3 यूनिट काम कर रहे हैं, ए और बी यहाँ पर 2 यूनिट काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर तीनों जब मिलकर काम कर रहे हैं तो 4 यूनिट काम हो पा रहा है। कितना? 4 यूनिट काम हो पा रहा है, तीनों मिलकर काम कर रहे हैं तो। और जब ये दो मिलकर काम कर रहे हैं बी और सी, तो कितने काम हो रहा है? 3 यूनिट काम हो रहा है। किसके? बी और सी के मिलने पे। जब बी और सी 3 यूनिट काम कर रहे हैं तो ए कितने यूनिट काम कर रहा है, बताओ, बात नहीं समझ में आई। जैसे 3 लोग हैं, ठीक है, 3 लोग हैं, तो हम ये कह रहे हैं कि वो 3 लोग जब मिल के काटते हैं तो 4 पूरा काट सकते हैं। अब यहाँ पर 4 पूरा काट सकते हैं, तो मैं कह रहा हूँ बी और सी मिलकर 3 पूरा काट रहे हैं, तो ए कितना काट रहा है? 1। अब कैसे समझ में आ गया? तो एक काम पर कर रहा है ना, ए द्वारा काम, ठीक है, ए द्वारा काम कितना होगा, क्योंकि हमें पता चल गया ना किसकी यूनिट कितनी है, तो हमें ए द्वारा जो काम है वो कितना, 1 यूनिट काम हो रहा है, तो 24 का भाग अगर 1 में देंगे तो यहाँ पर 24 दिन ही ये लगा लेगा, यानी कि ए द्वारा जो काम है वो 24 दिन में होगा। अगर हम बी के द्वारा काम करवाएं तो देखो यहाँ पर हमारा बी के द्वारा कैसे काम होगा, तो यहाँ पर ए और बी मिलके किसी काम को 2 यूनिट काम कर रहे हैं। ए और बी, सी कितने काम करेगा? जब ए और बी 2 यूनिट काम कर रहे हैं और तीनों के द्वारा 4 हो रहा है, तो सी कर रहा है 2 यूनिट काम, तो सी द्वारा काम जो है वो 24/2 यानी कि 12 दिन में। समझ में आई बात? ये 12 दिन में काम हो पाएगा। अब हम काम बात कर रहे हैं किसकी? बी द्वारा। बी द्वारा किसके द्वारा कितना काम हो जाएगा? बी द्वारा काम, बी द्वारा जो काम होगा, अब देखो सबका पता चल गया हमें, ए जो है 1 यूनिट काम कर रहा था, सी जो है वो 2 यूनिट काम कर रहा था, 2 और 1 3 यूनिट काम हो गया। होता कितना है? तीनों के द्वारा मिलकर 4 यूनिट काम, 2 और 1 3 हो गया, यानी 1 यूनिट बचा आपका काम कितना। अब बी करता कितना, 1 यूनिट काम करता, तो 24 में भाग दे देंगे 1 का, तो इस प्रकार से काम जो है हमारा कितना हो जाएगा, 24 एकम 24, यानी कि 24 दिन में ये काम को समाप्त कर पाएगा। ए और सी बराबर दोनों में काम कर पाएंगे, जबकि जो सी है वो 12 दिन में काम कर लेगा। तो सबसे ज़्यादा मेहनत कर रहा है भाई सी, और ए और बी जो है बहुत ज़्यादा हरामी है ये। तो आप लोग ऐसा मत करिएगा, आप अपना काम पूरा टाइम पे कर लीजिएगा। फटाफट लिख लो इसके लिए।
क्वेश्चन नंबर है आपका 25, ए और बी किसी काम को 12 दिन में, ठीक है। ए और बी, क्वेश्चन नंबर 25 है आपका, ए और बी यहाँ पर आपका 12 दिन में, बी और सी 15 दिन में, और सी और ए आपका 20 दिन में करते हैं। तो कह रहे हैं कि प्रत्येक को इस काम को समाप्त करने में कितना समय लगेगा। हर एक पे अलग अलग काम करवाया गया है। तो बहुत ईजी है, हम आपको कॉन्सेप्ट बता चुके हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबका एलसीएम फाइंड करेंगे और ये पता करेंगे कि टोटल काम कितना है, ठीक है। तो 15 और 20 और 12 का जो लासा है वो कितना आएगा बताओ मुझे जल्दी। 20 दिया 60, यहाँ पर एलसीएम कितना आएगा, 60 आएगा। तो हम इसमें भाग करेंगे, 12 पंजे 60, 5 यूनिट काम होगा ए और बी के द्वारा, 15 चौकू 60, 4 यूनिट काम होगा, 20 का भाग देंगे इसमें तो 20 दिया 60, 3 यूनिट काम होगा। अब वो इसमें ये पूछ रहे हैं कि हर एक के द्वारा कितना काम हो रहा है। तो मैंने आपसे एक बात बताई थी, हमने आपको एक बात ये बताई थी कि सबसे पहले ये पता करो कि तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं। तो हम ए और प्लस बी प्लस सी बराबर, तो 4 और 3 7, 7 5 12, और इसमें दे दो 2 का भाग, 2 6 12, यानी कि 6 unit. A plus B plus C द्वारा आपका 6 यूनिट काम हो रहा है। बात समझ में आई, 6 यूनिट काम हो रहा है। अब हर एक के द्वारा अलग अलग काम कितना होगा, तो हमने कहा क्या कहा, हम अगर इस बी और सी का, बी और सी कर रहे हैं 4 यूनिट काम, ठीक है, सबके द्वारा मिलकर हो रहा है 4 6 यूनिट काम, तो ए के द्वारा कितना होगा बताओ मुझे। तीनों मिलकर 6 यूनिट काम कर रहे हैं, बी और सी कर रहे हैं 4 यूनिट, तो ए के द्वारा 2 यूनिट काम हो रहा है। तो ए कितने दिनों में काम करेगा, ए द्वारा समय कितना लिया गया है, तो टोटल काम है 60 यूनिट और फिर 2 का भाग दे देंगे तो आपका 30 दिन में वो समाप्त कर पाएंगे। अब देखो यहाँ पे अगर हम यहाँ पर बी द्वारा काम निकालें तो सी और ए कितना यूनिट काम कर रहे हैं, 3 यूनिट काम कर रहे हैं और टोटल काम है 6, तो बी जो है वो कितने यूनिट काम कर रहा है, 3 यूनिट। तो बी द्वारा काम कितने दिनों में होगा, 60/3, 3 दूनी 6, यानी कि 20 दिन में काम होगा। तो देखो 2 यूनिट काम ये कर रहा है, 3 यूनिट काम ये कर रहा है, टोटल काम हो रहा है आपका 6 यूनिट, यानी कि जो आपका सी द्वारा काम है वो 1 यूनिट काम हो रहा है। तो 60 में हम भाग देंगे कितने का, 1 का, तो ये पूरे 60 दिन लगा लेगा। तो इस प्रकार से सबका अलग अलग टाइम आ जाएगा। तो बस इतने ही क्वेश्चन थे आपको, इनको आपने नोट डाउन कर लिया होगा। तो आप मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा, बाय बाय, ओके।